नागपुर पटना एम्स के अंदर आप जानते हैं कि अस्सी परसेंट जो आरक्षण है वो लड़कियों को दिया जा रहा है और जो बीस परसेंट आरक्षण है वो बॉयज़ को दिया जा रहा है, तो ये सरासर गलत है। अगर आप हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में देखेंगे तो उसके आर्टिकल सोलह के हिसाब से दोनों को समान अधिकार दिया गया है, तो ये कहाँ से सही हुआ? अगर आप अस्सी परसेंट लड़कियों को देंगे तो फिर बॉयज़ कहाँ जाएंगे? उन लोग का बी एस सी नर्सिंग करने का क्या मतलब रहा?
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
बराबर बोल रहे हैं तो दोनों को फिफ्टी फिफ्टी दीजिए ना, या बराबर रखिए। ये अस्सी परसेंट ट्वेंटी परसेंट का क्या है? और ये वॉयलेट कर रहा है सरासर। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन उठा को दे, उठा के देखेंगे तो ये वॉयलेट कर रहा है, अगेंस्ट जाएंगे। बच्चे पढ़ रहे हैं या रोड पे सड़कें पे स्ट्राइक करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे? आप ही बताइए, अब हमारा पढ़ाई का टाइम है या हम प्रोटेस्ट करेंगे? हमारे पढ़ाई का कोई सीन नहीं है क्या? हम लोग को अगर देखना है बॉयज़ गर्ल्स दोनों साथ में पढ़ रहे हैं, कोएड पढ़ रहे हैं, तो हम लोग को समान अधिकार मिलने चाहिए। अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो रेशियो आगे आगे बिगड़ जाएगा। बॉयज़ का करने को मतलब कोई बचेगा नहीं। नर्सेज सिर्फ गर्ल्स दिखेंगे, बॉयज़ कहीं नहीं दिखेंगे। बॉयज़ पढ़ रहे हैं तो उनको राइट्स मिलने चाहिए, वो लोग बहुत सेक्रीफाइस कर रहे हैं। अगर गर्ल्स सेक्रीफाइस कर रही हैं तो आजकल बॉयज़ भी सेक्रीफाइस कर रहे हैं। Thank you.
आज क्या किया आपने?
आज हम लोग ने स्ट्राइक करी, हम लोग अपने वो क्लासेस छोड़ के आ रहे हैं, अटेंडेंस के हमारा भी होता है, हमारी एब्सेंट लग रही है, हम अपनी पढ़ाई छोड़ रहे हैं, हम लोग पढ़ के आ रहे हैं, हमारे फैमिलीज कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो इतना सेक्रीफाइस हम यहाँ रोडों पे आने के लिए कर रहे हैं। गवर्नमेंट को देखना चाहिए ना कि स्टूडेंट्स कितना सेक्रीफाइस कर रहे हैं अपने डिस्क्रिमिनेशन के पीछे। और मैं हम लोग ऐसे ही स्ट्राइक करते रहेंगे, हमारी पढ़ाई वेस्ट होगी, पूरा जितना भी इंडिया है ना उसका नुकसान होगा, क्योंकि हम कहीं ना कहीं आगे जाके हम लोग अपने हेल्प करने वाले हैं, पेशेंट्स को हेल्प करने वाले हैं, किसी ना किसी एक की मौत होगी, क्योंकि अगर हम नहीं बने, हमारी पढ़ाई वेस्ट हो, हमारे नंबर कम आएंगे।
अगर आपकी मांगे नहीं मानी तो आप क्या करोगे?
तो ऐसे अगर डिस्क्रिमिनेशन चलता रहा तो मेंटली, फिजिकली, इमोशनली हम लोग अनस्टेबल होते जाएंगे।
ठीक है, आपका नाम?
उम्मे अभी हाँ।
सर हमारे ज्ञापन इसलिए दिया जा रहा है कि हाल ही में आपको पता है पटना और नागपुर एम्स ने जो विभक्ति निकाली है सर, उसमें अस्सी परसेंटेज गर्ल्स को आरक्षित किया गया है, बीस परसेंटेज बॉयज़ को आरक्षित किया गया है। सर ये तो सरासर अन्याय है सर, इससे पुरुषों की बेरोजगारी बढ़ेगी। और सर राजस्थान में लगभग साढ़े चार लाख स्टूडेंट ने बी एस सी नर्सिंग और जी एन एम कर रखी है। सो सर इसी प्रकार से विभक्ति निकालेगी तो सर बेरोजगारी की मांग बढ़ेगी और सर भूख हड़ताल पर बैठेंगे सर, हमारी मांग पूरी नहीं की जाती है तो सर जयपुर में महारैली का आयोजन होगा। और आज हम कलेक्टर महोदय को ये ज्ञापन दे रहे हैं कि हमारी सरकार तक बात पहुँचाए और पूरे राजस्थान के नर्सिंग कॉलेज हमारे साथ है सर, और पूरे एम्स में सर एक दो पटना और नागपुर एम्स ने ये विभक्ति निकाली है सर, तो सभी एम्स को समानता का अधिकार दिया जाता है। और सर जो सोलहवां अनुच्छेद के अनुसार ये रूल्स है उसके अंदर कि गर्ल्स और पुरुष को दोनों को समानता अधिकार दिया जाता है। सर ऐसे तो जब गर्ल्स और बॉयज़ की बात की जाती है तो तैंतीस परसेंटेज गर्ल्स को आरक्षित आरक्षित किया जाता है सर, सरासर अन्याय है सर।
कहाँ से कहाँ तक निकाली?
सर हमने जेएलएन मेडिकल कॉलेज से सर कलेक्ट्री तक ज्ञापन निकाला और यदि हमारी सरकार बात नहीं मांगती तो सर भूख हड़ताल पर भी बैठने का आयोजन होगा और इसकी भागीदार सरकार होगी खुद।
नाम?
विनोद मीणा, राजकीय नर्सिंग महाविद्यालय अजमेर अध्यक्ष।
रोजगार नर्सिंग अभ्यर्थी और जिसमें छात्र प्रतिनिधि भी है, जिसमें काफ़ी सारी फीमेल नर्सेज भी है, जो ये साफ साफ समझती है जो ये काला कानून पास किया गया, जेंडर बेस्ड जो रिजर्वेशन दिया गया है, उसका आज फीमेल नर्सेज भी विरोध कर रही है। तो कहीं ना कहीं केंद्र सरकार को भी समझना है कि जो ये काला कानून पास किया है वो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, राइट टू इक्वलिटी को वायलेट करता है और इस काले कानून को वापस लेना है। एक तरफ तो W H O World Health Organization दो हज़ार बीस को nurses and midwife year of the two thousand twenty मना रहा है, उसको सेलिब्रेट कर रहा है फ्लोरेंस नाइटिंगेल की सौवीं पुण्यतिथि के उपलक्ष्य में। और एक तरफ केंद्र सरकार, मोदी सरकार इस तरह का भेदभावपूर्ण तरीके के काले कानून पास कर रही है, जो कि नर्सिंग समुदाय में एक तरह से डिवाइडेशन का काम किया जा रहा है। तो हम सभी नर्सिंग अभ्यर्थी, सभी बेरोजगार नर्सिंग अभ्यर्थी, सभी छात्र प्रतिनिधि, सभी छात्र बेरोजगार नर्सिंग अभ्यर्थी, हम लाखों रुपए देकर यहाँ पर ट्रेनिंग करते हैं पुरुष अभ्यर्थी, और हमारे लिए अगर रोजगार के अवसर नहीं होंगे हम कहाँ जाएंगे, पुरुष अभ्यर्थी कहाँ जाएंगे। हमारी तरफ से यही मांग है केंद्र सरकार से, जल्द से जल्द जो नागपुर एम्स और पटना एम्स में जो एडवर्टाइजमेंट जारी किया है नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती के लिए, जिसमें अस्सी परसेंट रिजर्वेशन फीमेल के लिए और बीस परसेंट मेल के लिए जो रखा है, उसको इमीडिएटली विड्रॉ किया जाए और हमें न्याय संगत इक्वल आवेदन करने का मौका दिया जाए, जिससे हम भी हमारा हमारे सपने, हमारे घर वालों के सपने पूरे कर सकें। आज मेरा नाम अहमद सैनी, बेरोजगार नर्सिंग प्रतिनिधि, जिला शाखा अजमेर।